हेलो बच्चों, स्वागत है सभी का। बच्चों ये है पार्ट सेकंड अध्याय छः का, जो कि आपको पता होगा कि हमने पहले से एक पार्ट डाला हुआ जो कि आपने देखा हो, बहुत सारे बच्चों नहीं देखा होगा। अगर जिसने नहीं देखा हो जाके देख लीजिए बच्चों, सपोर्ट कीजिए, लाइक जरूर कीजिए, हर वीडियो को लाइक जरूर किया करें। और अब तक नए हो चैनल पर तो सब्सक्राइब करके रखिए और बेल आइकन को ऑन रखिएगा। बच्चों जो भी पार्ट्स हम पढ़ते हैं उसको हर एक पार्ट को आप पीछे से, मतलब कि जहाँ से शुरू करते हैं ऐसे बैक टू बैक देखा करें, आगे पीछे मत होया करें, क्योंकि कुछ कुछ चीज़ें कहीं ना कहीं हम पीछे वाले वीडियो सीखते हुए आते हैं और आगे उनको काम में लेते हैं, तो इसका ध्यान रखिए। खास करके पहला जो चैप्टर होता है, मतलब जो भी चैप्टर होता है उसका जो पहला पार्ट होता है उसके अंदर उसके अंदर परिचय होता है, यानी उसकी जानकारी होती है कि भाई असल में होता क्या है चैप्टर के अंदर, तो वो सब चीज़ें देखा करें तो भी आपको समझ में आएगा। हम सवाल शुरू करते हैं बच्चों। पहला सवाल है हमारा, पहला सवाल है हमारा, एक स्कूल में विद्यार्थियों से, ठीक है बच्चों सिंपल सी बात क्या बोल रहा है कि स्कूल है जहाँ पर कुछ विद्यार्थी है, ठीक है, हमको नहीं पता उनसे कितनी फीस लेगा, ये रुपये लिखा हुआ, रुपये कितने हैं दो हज़ार तीन सौ चार, कितने दो हज़ार तीन सौ चार रुपये। सिंपल सी बात। फीस के लिए गए, यदि प्रत्येक विद्यार्थी ने उतने पैसे दिए जितने विद्यार्थियों की संख्या थी, तो विद्यार्थियों की संख्या कितनी है हमको पता नहीं, मतलब विद्यार्थियों की संख्या हमको पता ही नहीं है। मतलब ये बोल रहा है कि माना विद्यार्थियों की संख्या एक्स है तो वो एक्स से ही का गुणा करेंगे ना। उसने क्या बोला, देखिए प्रत्येक विद्यार्थियों ने उतने ही पैसे दिए जितने विद्यार्थियों की संख्या है। अगर मैंने माना विद्यार्थियों की संख्या है तो पैसे भी कितना देगा, एक्स देगा। अगर मान लो विद्यार्थियों की संख्या पाँच है तो पैसे भी वो कितने देगा, पाँच ही देगा। मतलब उसका उसमें गुणा कर देना, बच्चों में पच्चीस टोटल रुपये हो जाएंगे। इस प्रकार से सवाल को हमने निकाला था। हमको यहाँ पे पैसे तो दे दिए, हमको यहाँ पे वो नहीं दिया, क्या नहीं दिया, बच्चे की संख्या हमको बतानी है। तो सिंपल सी बात है, हर एक संख्या का हम चौबीस में चौबीस का गुणा करके देख सकते हैं, छियालीस का छियालीस में गुणा करके देख लेंगे, अड़तालीस का अड़तालीस में गुणा करके देख लेंगे। ये सब बच्चों आपको पता होगा, इस प्रकार से भी हम निकाल सकते हैं ना। लेकिन एक और तरीका क्या होगा कि हमको पता चल जाए कि किस में गुणा करने पर उसका आंसर आ सकता है। ये सिंपल सी बात है बच्चों। तो ये बात ध्यान रखिएगा बच्चों। ये मैं थोड़ी सी एक जानकारी आपको दे दूं कि अगर किसी का भी हम स्क्वायर निकालते हैं, ठीक है, किसी का भी हम स्क्वायर निकालते हैं तो उसमें इकाई का अंक क्या होता है, जैसे स्क्वायर निकाला हमने तो जैसे मान लो एक का स्क्वायर करेंगे तो एक का स्क्वायर एक होगा, दो का स्क्वायर चार होगा, तीन का स्क्वायर नौ होगा बच्चों, चार का स्क्वायर कितना होगा, सोलह होगा। ये सब आपको याद होना चाहिए ना, इसके लिए मैं लिखवा रहा हूँ, आपको याद भी कर लेना है इसको। पाँच का स्क्वायर पच्चीस होगा, छः का स्क्वायर कितना हो जाएगा, छत्तीस हो जाएगा, सात का स्क्वायर उनपचास, आठ का जो स्क्वायर होगा वो होगा चौंसठ, और नौ का जो होगा वो कितना होगा इक्यासी, और दस का कितने यहीं पे लिख देते हैं, दस का कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा। ठीक है बच्चों, अब यहाँ पे देखिए इसमें जो पीछे क्या आ रहा है, चार आ रहा है। कितना आ रहा है, ध्यान से देखिए यहाँ पे कितना आ रहा है, चार आ रहा है कि नहीं आ रहा है, चार। अब देखिए चार किस किस में आता है, एक तो किसी संख्या पीछे इकाई का अंक अगर दो हुआ इक्का एक अंक क्या हुआ, दो हुआ, तो उसका पीछे का आंसर चार आता है। या फिर इक्का एक अंक क्या हुआ, आठ हुआ, तो उसके पीछे का अंक क्या आ जाएगा, चार आ जाएगा। मतलब इक्का एक अंक अगर आठ हुआ तो, तो दो कंडीशन है, एक तो जिसमें दो हो जाए पीछे, जो कि दो पीछे किसी भी ऑप्शन में नहीं आ रहा है। अब देखिए आठ एक ऑप्शन में है ना, आठ किस ऑप्शन में आ रहा है, अड़तालीस वाले में आ रहा है। यानी अगर मैं अड़तालीस में अड़तालीस का गुणा कर दूँ तो मुझे पता है पीछे चार आएगा आएगा, जो कि चाहिए ना। देखिए आठ ही उठी चौंसठ का चार, हासिल आया छः, आठ चौक बत्तीस, बत्तीस और छः होता है अड़तीस, गुणा लगाएंगे आठ चार आठ बत्तीस का दो, हासिल आया तीन वापिस, तो चार चौक सोलह और तीन कितने हो जाएंगे, उन्नीस हो जाएंगे, ठीक। इनको जोड़ देंगे, चार का चार, आठ और दस की शून्य, हासिल आया एक, नौ और एक दस और तीन तेरह तीन, हासिल आया एक, और ये आ गया अपना दो, एक और एक दो, तेईस जीरो चार, जो कि अपना बना के नहीं बना, बिल्कुल बना है बच्चों। बच्चों आपको एक और चीज़ बता दूँ, आपके जो ऑप्शन होंगे बुक में उसमें पीछे जीरो लगे हुए होंगे, तो वो जीरो हटा देना, वो मिसप्रिंट है ना, वो मिसप्रिंट है, जीरो हट जाएंगे ना। तो आपको समझ में आया कि हम इकाई का अंक देखकर पता कर सकते हैं इसका और इसका, कि उसका आंसर अगर हमको पता है गुणा करने पर ये लेना है तो पीछे आठ में आठ का गुणा करेंगे तभी चौंसठ बनेगा, और चौंसठ में पीछे चार आता है। छः में छः करेंगे तो छः आ जाएगा पीछे, जो कि नहीं आ रहा है। इसमें चार चौक सोलह में भी छः आ रहा है, इधर भी छः आ रहा है, तो वो आ ही नहीं सकता। तो यहाँ पर भी थोड़ी बहुत ट्रिक आपको समझ में आ गई होगी, इस प्रकार से हम कर सकते हैं बच्चों। ये वाला स्क्वायर का जो वर्ग का जो पहाड़ा है आपको याद होना चाहिए, और आपको कम से कम जो वर्ग है वो पच्चीस तक याद होने चाहिए, पच्चीस तक वर्ग आपको याद कर लेना है ना बच्चों, उसका ध्यान रखिएगा। सेकेंड क्वेश्चन करते हैं। सेकेंड क्वेश्चन है हमारा, अंडर रूट के अंदर कुछ संख्या दी हुई है, दस उननब्बे भागित एक सौ इक्कीस का मान ज्ञात कीजिए। सिंपल सी बात है बच्चों, पहले हम क्या करते हैं, भाग निकाल लेते हैं। सिंपल सी बात, क्या करते हैं, भाग निकाल लेते हैं, ठीक है। या फिर एक और तरीका होता है, देखो मैं दो तरीके से इसको समझाने वाला हूँ, जिस तरीके से आपको समझ में आ जाए उस तरीके से आप समझ लीजिएगा। एक तो होगा कि आपको जो अंदर जो संख्या दे रखी है उसका 121 में भाग दे देना है, जो कि बहुत बड़ा है। तो एक तो ये तरीका हो सकता है, अगर आपको निकालना आता है बड़ी संख्या का तो आप निकाल सकते हैं, कितनी बार में आएगा। देखिए सिंपल सी बात है बच्चों, अगर मैं तीन बार कर सकता हूँ गुणा, या तेरह बार कर सकता हूँ, ऑप्शन में से भी चूज कर सकते हैं देखिए। लेकिन यहाँ पे आपको करना क्या, मैं आपको तरीका बताता हूँ। देखिए आपको क्या करना है, आपको पहले दस उन नब्बे का स्क्वायर पता होना चाहिए, दस उन नब्बे किसका स्क्वायर है ये पता होना चाहिए। अब भाग से ही कीजिए बच्चों, सबसे बेस्ट ऑप्शन, आप कंफ्यूजन होंगे तो मैं आपको भाग से ही करवा देता हूँ, ठीक है। भाग से ही कर लेते हैं अपन। सबसे पहले इसको करता हूँ मैं एटी नाइन, ठीक है। कितनी बार में जाएगा अब अपने को पता है। देखिए अब यहाँ पे ट्रिक समझना है, अंडर रूट के बाहर संख्या आ गई, तीन आ गया बाहर। देखिए तैंतीस तो बहुत, तैंतीस में अगर मैं तैंतीस का गुणा करूंगा तो बहुत बड़ा आंसर जाएगा, जो कि ये तो बहुत छोटे जा रहे हैं ना, भाग करना है तो सिंपल सा बात है तीन ही आएगा, मतलब तीन का स्क्वायर नौ होता है, मतलब एक सौ इक्कीस में अगर मैं नौ का गुणा कर दूँ एक सौ इक्कीस में अगर मैं नौ का गुणा कर दूँ, मतलब एक सौ इक्कीस में भाग दूंगा तो नौ बार जाएगा, है ना। किस प्रकार से, देखिए नौ एक कम नौ, नौ दूनी अट्ठारह का आठ, हासिल आया एक, नौ एक कम नौ और एक दस, बना कि नहीं बना? बिल्कुल बना। मतलब एक सौ इक्कीस को अगर मैं नौ बार पहाड़ा बोलूँ तो कितना आ जाएगा, एक हज़ार उननब्बे आ जाए, जो कि पूरा चला जाएगा। तो नौ कहाँ पर आ गया, अंडर रूट के अंदर आ गया। अब अंडर रूट के अगर आ गया नौ, तो नौ का क्या निकालेंगे बच्चों, हम एलसीएम निकालेंगे नौ का, तो तीन से करेंगे, तीन तिया नौ, तीन एक कम तीन, यानी अंडर रूट के अंदर अपने पास क्या आ गया, तीन गुणी तीन आ गया। तो अगर हम दो संख्या को बाहर करते हैं, रूल मैंने समझाया था, तो आंसर क्या बन जाएगा, तीन बन जाएगा बच्चों। इसका आंसर क्या होगा, तीन होगा। और इतने बड़े ऑप्शन अगर देंगे तो बच्चों एक सेकंड में पता चल रहा है कि इसका आंसर तीन ही होगा। तो ज़्यादा कंफ्यूजन नहीं होना है, आपको भाग दे देना है। एक सौ इक्कीस का पहाड़ा आपको साइड में बना लेना है, या फिर आपको दिमाग ये लगाना है कि एक सौ इक्कीस जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है, अगर मैं यहाँ पे दो का गुणा करूँगा तो पीछे दो ही आएगा, इकाई का अंक तो दो ही बनेगा, दो कम दो, तीन रखो, तीन एक कम तीन, चार रखो, चार एक कम चार, तो यहाँ पे पीछे नौ था, मतलब नौ एक कम नौ। बच्चों यहाँ पे ट्रिक्स पता चल रही होगी आपको, नौ एक कम नौ, तो नौ से ही जाएगा, मुझे यहाँ पे थोड़ा सा दिख रहा था। तो बच्चों आप ऐसे प्रैक्टिस करते हो तो आपको थोड़ा थोड़ा समझ में आएगा, वो सीखने को मिलेगा कि कितने आसानी से सवाल होते हैं, लेकिन वो तरीका आपको सीखना है कि हम इस सवाल को कितने आसानी से कर सकते हैं। वो माइंड में क्या चीज़ आएगी जो सबसे पहले उसी पर आप फटाक से कर दीजिए, कुछ सोचना मत कि क्या आसान हो सकता है, जो पहले माइंड में आ जाए उसी से आपको कर देना, कोई भी सवाल हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब देखिए बच्चों यहाँ पे लिखा हुआ है थ्री, यहाँ पर थर्ड वाले सवाल में यहाँ पे अंडर रूट के अंदर क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे थ्री लिखा है, मतलब इसका मतलब होता है बच्चों घनमूल निकालना है। क्या निकालना है, तीन आ जाए मतलब क्या होगा, घनमूल। अगर ऐसे ही केवल नॉर्मली बना होता मतलब क्या होता है, ये वर्गमूल होता है, इसका आपको ध्यान रखना है। तीन आता है समझ आना, मतलब तीन तीन के जोड़े बनेंगे अंदर, इसका मतलब ये होता है, ठीक है। तो हमको यहाँ पे निकाल लेते हैं ना, किस प्रकार से निकालेंगे, सिंपल सी बात है बच्चों। यहाँ पे कितनी संख्या दे रखी है अपने को, अपने को दे रखी है टोटल दशमलव के बाद तीन संख्या, कितनी संख्या दे रखी है, तीन संख्या। सिंपल सी बात है बच्चों, जब तीन संख्या दशमलव के बाद में तो अपने को पता है कि यहाँ पे तीन लिखा हुआ मतलब घनमूल है। घनमूल में क्या होता है, तीन संख्या मिलकर एक संख्या बनाती है। जैसे एक और एग्जांपल देता हूँ मैं यहाँ पे, देखिए अगर मैं यहाँ पे जीरो दशमलव जीरो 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 आठ लिख देता, ठीक है, और यहाँ पे दो, मतलब इसका मतलब क्या होता है, लिखना तो नहीं होता है, लेकिन ये ध्यान रखिएगा इसका मतलब वर्गमूल हुआ। क्या हुआ, वर्गमूल हुआ, ठीक है, और ये घनमूल हुआ। तो घनमूल में क्या होता है, तीन तीन की संख्या को लिया जाता है दशमलव में, और इसमें दो दो की संख्या को लिया जाता है। कितनी, दो दो की। तो यहाँ पे दो संख्या बनी, यहाँ पे भी दो संख्या बनी, यहाँ पे भी दो संख्या बनी, यहाँ पे भी दो संख्या बनी। इसकी जगह हम आठ की जगह चार लिख लेते हैं, क्योंकि आठ का कोई वर्ग नहीं होगा, दो के हिसाब से चार लिख लेते हैं ना। अब देखिए यहाँ पर क्या होता है, जैसे मान लो मैं इसका आंसर निकालूँ, आपको कहीं ना कहीं सवाल देखने को मिलेगा आगे, इसलिए मैं पहले से बता दूँ कि यहाँ पे हमको क्या करना है। अपने को पता है कि दो का स्क्वायर है चार, किसका स्क्वायर है, दो का, तो इन दो संख्या की जगह एक संख्या बाहर आ जाएगी और दो जीरो की जगह एक जीरो बाहर आ जाएगा और दशमलव लग जाएगा, तो ये अपना क्या हो जाएगा बच्चों, ये आंसर बन जाएगा अपना, वर्गमूल से सीधे बाहर हो जाएगा। जब बाहर करते हैं ना इससे, तो ये एक एक दो दो के जोड़े में से एक जोड़ा बनाते हैं, ठीक है, जो कि सेम टू सेम हो या ना हो दशमलव के बाद की बात होती है यहाँ पे ना, लेकिन इसमें क्या होता है, तीन तीन संख्या का एक जोड़ा बनता है। तो आठ का क्या, दो का गुणा अगर मैं तीन बार कर दूँ, आपको पता है कि दो के टुकड़े तीन बार अगर होंगे, कितने बार होंगे, तीन बार अगर होंगे, तो आपको पता है कि दो दूनी चार, और चार दूनी कितना होता है, आठ होता है। तो ये आठ तो आएगा आएगा, लेकिन तीन संख्या के बाद दशमलव मतलब इसका मतलब हो जाए जीरो दशमलव दो ही बन जाएगा। तीन संख्या का मतलब क्या हो जाए, सीधे एक संख्या बनेगी, और इसमें दो संख्या का मतलब एक संख्या और अगली दो संख्या का मतलब एक संख्या। बस वो वर्ग है तो वर्ग के हिसाब से वो संख्या बनेगी, ऐसा नहीं कि चार के चार डायरेक्ट उतर जाएगा। एलसीएम निकाल के आपको चेक करना पड़ेगा, ठीक है, उसको आपको ध्यान में रखना है बच्चों। इस प्रकार से पॉइंट वाले सवाल को सोल्व करते हैं अंडर रूट के अंदर। अगला सवाल आ गया हमारा, बहुत ही अच्छा सवाल है बच्चों, आपको अगर पता हो तो ये हम सवाल को थोड़ा सा यहाँ पे लिख देते हैं। अगर आपको यहाँ पे अभी इनके सबके मान पता होते तो आप दो तीन सेकेंड में इसका आंसर इजीली निकाल पाते, लेकिन मैं आपको जानकारी दे देता हूँ इस सवाल को कैसे किया जाता है। हालांकि बहुत सारे बच्चों को पता होगा। बच्चों लाइक फटाफट से कर दीजिए, ये मुझे चाहिए चाहिए है ना। और जो बच्चा सब्सक्राइब करके नहीं रखा है वो वीडियो देखता रहता है तो भाई सब्सक्राइब कर ही दो ना, क्या प्रॉब्लम है आपको, ठीक है। अब देखिए एक सौ जो वन सिक्सटी नाइन दिया है मतलब एक सौ उनसत्तर दिया है, ये किसका स्क्वायर होता है, तेरह का। तो जब अंडर रूट के अंदर कोई संख्या होती है उसका स्क्वायर बनता है तो अंडर रूट क्या होता है, कैंसिल हो जाता है, तेरह बाहर आ जाता है। इसका ध्यान रखिएगा, है ना। मतलब किस प्रकार से होता है थोड़ी सी जानकारी मैं आपको दे ही देता हूँ, क्योंकि किसी भी बच्चे नहीं देखा। मतलब क्या हुआ, अंडर रूट के अंदर अपने पास क्या मिला, तेरह की घात दो, यानी तेरह में तेरह का गुणा करते हैं, तेरह घात का मतलब क्या हो, तेरह में तेरह गुणा, जिससे क्या बन जाएगा, ये बनेगा अंडर रूट के अंदर। तो इस अंडर रूट से और टू स्क्वायर से ये रूट कैंसिल होकर तेरह क्या आ जाता है, बाहर आ जाता है। सेम तरीके से हम इसमें भी करेंगे, जो एक सौ चौवालीस है प्लस का प्लस एक सौ चौवालीस बारह का स्क्वायर, किसका स्क्वायर है, बारह का, तो अंडर रूट से सीधे क्या आ जाएगा, बाहर आ जाएगा। माइनस का चिन्ह लगाएंगे, माइनस है तो दो सौ पच्चीस लिखा है, दो सौ पच्चीस पंद्रह का स्क्वायर है बच्चों, दो सौ पच्चीस किसका स्क्वायर है, पंद्रह का स्क्वायर है। अब सिंपल तरीके से इसको सोल्व कर लेना है, पहले जोड़ कर लेते हैं, बारह और जो तेरह है इनको जोड़ने पर टोटल बन रहा है पच्चीस, और पच्चीस में से अगर हम पंद्रह माइनस करते हैं तो कितना बचता है, दस बचता है बच्चों। तो अपना आंसर क्या बन जाएगा इसका, दस, बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। इस प्रकार से सवाल को करना है, बस आपको स्क्वायर पता होना चाहिए, आप इजीली इसको निकाल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि बच्चों मैंने आपको पहले ही बता दिया था, दो संख्या मतलब दशमलव के बाद दो एक संख्या होगी होगी, जिसमें इसमें भी, इसमें भी, इसमें भी और इसमें भी, तो दो दूनी कितना होता है, चार होता है, तभी तो दो आया, इसलिए इसका आंसर ये बन जाएगा। मैंने आपको जस्ट अभी समझा है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। चार सहित उनतीस बटा उनपचास का वर्गमूल ज्ञात कीजिए। क्या लिखा है, चार सहित उनतीस बटे में उनपचास का वर्गमूल हमको ज्ञात करना है। वर्गमूल मतलब कि अंदर क्या लग गया अपने पास, ये अंडर, अंडर रूट बन जाएगा वर्गमूल। घनमूल होता तो यहाँ पे हम तीन लिखते हैं ना, वर्गमूल में लिखा नहीं जाता, इसका ध्यान रखिएगा। तो पहले हम इसमें क्या करेंगे, भिन्न को नॉर्मल में बदलेंगे, यानी इसका इसमें क्या करेंगे, गुणा करेंगे और फिर इन दोनों को जोड़ देंगे। तो उनपचास में अगर मैं चार का गुणा करूँ तो नौ चौक छत्तीस का छः हासिल आया तीन, चार चौक सोलह, सत्रह अठारह उन्नीस, एक सौ छन्नू बना। और एक सौ छन्नू में अगर मैं उनतीस जोड़ दूँ, कितना उनतीस, तो ये हो गया पंद्रह का पाँच हासिल है एक, बारह का दो हासिल है एक, दो सौ पच्चीस, यानी ऊपर अपने पास बन गया दो सौ पच्चीस और नीचे बन गया अपने पास वापस उनपचास। ये हमेशा नीचे वाली संख्या हमेशा लिखी जाती है वापस। तो 225 जो है बच्चों वो 15 का स्क्वायर है। किसका स्क्वायर है? 15 का। आपको पता होना चाहिए, 25 तक आपको याद कर लेना है ना। मैं लास्ट में आपको लिखवा दूंगा, अगर आप कमेंट करोगे ना कि मुझे स्क्वायर लिखवा दीजिए, थोड़ा सा समझा दीजिए उसके बारे में, तो अगले वीडियो में मैं उसको जरूर समझाऊंगा, बस आपको कमेंट करना है। और बच्चों एक और कमेंट करना है आपको कि आप कहाँ के रहने वाले हो बच्चों, ये अगर आपने देखा ये आप कहाँ के रहने वाले हो, किस ज़िले के हो, आप कौन सा गाँव है, थोड़ा सा बहुत डिटेल मुझे बताइएगा, क्योंकि हम जानना चाहते हैं कि बच्चे कहाँ कहाँ से हमसे अभी तक जुड़ चुके हैं, ये हमको पता ही नहीं है। कुछ बच्चे जैसे रतलाम हो गया, उज्जैन हो गया, ये नागदा वाले जो हो गए, आसपास राजस्थान से, जोधपुर से मैसेज आए हैं मेरे पास, तो अलग अलग जगह से बच्चे जुड़े हैं, तो आप कहाँ से हो मुझे पता होना चाहिए। और मेरे जो कॉन्टैक्ट नंबर है बच्चों, ग्रुप में ज्वाइन होना चाहते हो, जिसमें जो कि आपको अगले संडे से बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल होने वाली हैं, हो सकता है मैं आपको फ्राइडे से ही देना शुरू कर दूँ, क्योंकि सैटरडे के दिन, संडे के दिन हम उसका वीडियो बना पाए। तो ये नंबर है, आप ग्रुप में ज्वाइन होना चाहते हो तो कोई दिक्कत नहीं है ना, व्हाट्सएप ग्रुप में, तो ये आपको कांटेक्ट करना है ना। आप मुझे कॉल भी कर सकते हो, मैसेज भी कर सकते हो। अब सवाल पे आते हैं बच्चों, हमने क्या किया, सोल्व किया तो कैसा बना, इसको सोल्व करना सीख चुके हैं आप किस प्रकार से करते हैं। दो सौ पच्चीस बटे उनपचास आया, जो दो सौ पच्चीस है बच्चों, अगर ये पंद्रह का स्क्वायर बनता है तो क्या होगा, अंडर रूट कैंसिल हो जाएगा, और नीचे उनपचास जो है किसका स्क्वायर है, सात का, साथ ही साथ ही उनपचास, ठीक है। आपको पंद्रह पंद्रह गुणा करोगे तो बच्चों आपको दो सौ पच्चीस मिलेगा, और साथ में सात का गुणा करोगे तो आपको उनपचास मिलेगा। तो अपने पास क्या है, पंद्रह बटे में सात आया, यानी पंद्रह का भाग हमको किसमें देना है, सात में देना है। तो सात दूनी कितना होता है बच्चों, चौदह होता है, कितना बचा, एक बचा। इस प्रकार से कर लिया हमने। अब देखिए दो तो अपना आंसर आया, एक बच गया है ना, तो एक को कहाँ लिखेंगे, ऊपर, और जिससे हमने भाग दिया वो कहाँ बैठ जाएगा, नीचे। तो दो सहित एक बटा सात बच्चों अपना आंसर होगा, दो सहित एक बटा सात बच्चों अपना करेक्ट आंसर होगा। इस प्रकार इस प्रकार की जो भिन्न को जो वर्गमूल इस प्रकार हम निकाल सकते हैं, है ना बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, अठारह सौ उनपचास का वर्गमूल ज्ञात कीजिए। तो आप इसका एलसीएम निकाल के कर सकते हैं बच्चों, इसको एलसीएम निकाल के आप ट्राई कीजिए होमवर्क में, लेकिन मैं उसकी एक ट्रिक बता देता हूँ। क्या एक ट्रिक, ट्रिक क्या है बच्चों, हमको ये पता होना चाहिए कि वर्गमूल क्या होता है, उसी संख्या का उसी संख्या में गुणा करना वर्गमूल कहलाएगा, मतलब वर्ग कहलाता है। तो ये तो ऑलरेडी वर्ग दिया है तो हमको छोटा करना है, मतलब कि वो किस संख्या का गुणा हमने किया उसी में, मतलब हमको ये नहीं पता कि मैंने किस संख्या का गुणा उसी में किया कि मुझे अठारह सौ उनपचास मिल जाए, ठीक है। तो अब ये दो संख्या सेम है, अब हमको पता है कि अगर ये तीस में यहाँ पे रखूँगा तो तीस का गुणा तीस में करना पड़ेगा। तो यहाँ पे इकाई का अंक समझिए, क्या समझना, इकाई का अंक समझिए। अगर मैं जीरो में जीरो का गुणा करूंगा तो क्या मिलेगा, जीरो ही मिलेगा। एक में अगर मैं एक का गुणा करूंगा तो एक मिलेगा, दो में अगर मैं दो का गुणा करूंगा तो चार मिलेगा, और तीन में अगर मैं तीन का गुणा करूँ तो नौ मिलेगा। तो इसमें इकाई का अंक क्या है, नौ है, तो अपना आंसर क्या हो गया, फोर्टी थ्री वाला। इस प्रकार से भी आप कर सकते हैं, इकाई का अंक पकड़ के इसका आंसर निकाल सकते हैं। बाकी आप एलसीएम से इसको ट्राई कीजिए, घर पे बैठ के एलसीएम से ट्राई कीजिए, आपके आंसर बनते हैं कि नहीं बनते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, दो सौ उननब्बे का वर्गमूल ज्ञात कीजिए। तो सेम बच्चों वही तरीके से वर्गमूल किसका ये? देखिए अगर पीछे पाँच इकाई का अंक आ रहा है ना, तो पच्चों में पच्चीस यानी पीछे पच्चीस आना चाहिए या फिर पाँच आना चाहिए, है ना। पच्चों में पच्चीस हो रहा है, पाँच में पाँच का करूँगा तो पच्चीस आएगा, तो पच्चीस में इकाई का अंक क्या है, पाँच है। सोलह में क्या आएगा, छः छः छत्तीस, तो छत्तीस में पीछे क्या इकाई का अंक छः है। आठ का अगर करें तो आठ उठे चौंसठ, इसमें इकाई का अंक चार है, और साथ ही साथ ही सात में अगर साथ ही साथ ही उनपचास होता है, इसमें इकाई का अंक नौ है, यानी सत्रह का क्या है बच्चों, ये स्क्वायर है, यानी वर्गमूल है, है ना। तो इस प्रकार से आप इजीली निकाल सकते हो। और बाकी आपको पता है उसी संख्या उसी संख्या में गुणा करके भी आप चेक कर सकते हो। अगर सभी के अंदर अगर सेम होता, पीछे सात सात या फिर ऐसी संख्या होती सबके पीछे जो कि नौ आती है, सात और तीन ही ऐसी संख्या तो अगर ऐसी होती तो आप उसी का उसी में गुणा करके भी चेक कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, 800 में से कम से कम किस संख्या को घटाया जाए, इस प्रकार से प्राप्त संख्या पूर्ण वर्ग हो। किस संख्या को घटाना है, मतलब मुझे ऐसी संख्या घटानी है जिसको घटाने पर मुझे पूर्ण वर्ग मिल जाए, कोई सी भी संख्या का पूर्ण वर्ग मिल जाए अगर वो घटने पर बनता है तो। तो बच्चों अभी तक अगर आपने हमारे video ninth video ninth question पे आ चुके हैं तो लाइक कर दिया होगा, अभी तक नहीं किया होगा तो फटाफट से कर दीजिए। कमेंट में आपकी राय जरूर दीजिएगा, वीडियो कैसा लगता है आपको, किस प्रकार से और हम सुधार कर सकते हैं उसके बारे में आप जानकारी दे सकते हो। जो भी आपको उचित लगे वो मुझे एक सजेशन के तौर पे दे सकते हो। फीडबैक मिलना चाहिए मुझे कि आप और थोड़ा सा उस पर काम कीजिए। अब जो भी आप, जैसे बहुत सारे बच्चे हमको आवाज़ पे बोलते हैं कि आपकी आवाज़ कम आती है तो हम उस पर काम भी करते हैं, आवाज़ थोड़ी सी कोशिश करते हैं कि थोड़ी और ज़्यादा हो जाए, आसपास की चीज़ें कम सुनाई दे आपको, मतलब ना के बराबर सुनाई दे। हालांकि हम उस पर काम कर चुके हैं। कभी कभी वीडियो में ऐसा बाई मिस्टेक हो जाता है, कभी इसकी वजह से या फिर कुछ थोड़ा बहुत इशू आ जाता है। बाकी हम काम कर रहे हैं बहुत अच्छे से आपके लिए। अब बच्चों सवाल पे आते हैं। जब भी ऐसा सवाल आ जाए, घटाने की बात करें या गुणे की बात करें या भाग करने की बात करें, कुछ भी आ जाए ऐसा, तो आपको भाग विधि से सोल्व करना है, भाग विधि से करना है। यहाँ पे कितना लिखेंगे, 800। सिंपल सी बात क्या आएगा, 800। ठीक है बच्चों, आपको समझना पड़ेगा, है ना। क्या समझना पड़ेगा, किस प्रकार से समझना पड़ेगा। देखिए 16, 24, 12 और 10 में से कोई सी भी संख्या घटाने को आ सकती है। ठीक है, अगर आपको स्क्वायर पता होते बहुत ज़्यादा तो आप एक सेकंड में नहीं बता देते भाई कौन सी संख्या अपना स्क्वायर बन रही है। लेकिन भाग विधि से करेंगे बच्चों आपको स्क्वायर का पहाड़ा याद होना चाहिए, स्क्वायर का पहाड़ा आपको याद होना चाहिए, जो कि आपको मैं पहले भी लिख चुका हूँ। तो ये जो पहाड़ा होता है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर के लिए और आपको किसी भी चैप्टर में ये काम में आ सकता है। ठीक है, इसको आपको माइंड में डालना है, सीखना है, समझना है और आगे बढ़ते रहना है। ठीक है, रुकना नहीं है अपने को कभी भी। उनपचास आ जाएगा, आठ का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा चौंसठ, और अगर नौ का स्क्वायर करेंगे तो क्या आ जाएगा एटी वन, और दस का करेंगे तो क्या आ जाएगा सौ। ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है, अब मुझे बताइए, मैं दो दो के जोड़े बनाता हूँ, तो यहाँ पे दो ये बन गया और ये अकेला बना तो आठ आया। अब मुझे ऐसी संख्या का पहाड़ा बोलना है इसमें से कि आठ आ जाए या फिर उससे छोटा, जैसे हम भाग में कहते हैं। तो आठ तो बच्चों इसके नौ आ रहा है, मतलब छोटा कौन है, केवल चार है। क्या है, चार है, मतलब मैं दो का गुणा दो में करूंगा, दो दूनी क्या बन जाएगा बच्चों, चार बन जाएगा।
तो घटा देंगे कितना बचेगा, ऊपर से अगर आठ में चार जाएगा तो चार बच जाएगा, ठीक है। वो ये दो जीरो के दो जीरो उतरेंगे नीचे, इसका ध्यान रखिएगा जीरो दो दो की संख्या में उतरते, इसके वर्ग का मतलब क्या हो, दो दो की संख्या में उतारना। तो हमने पहले दो संख्या इधर थी, इधर अकेला बना था, अकेले के हिसाब से हमने सोल्व किया, दो का स्क्वायर किया तो चार बना, क्योंकि तीन का करते तो नौ हो जाता, नौ नौ आठ से ज़्यादा हो जाता, इसलिए हमको छोटा लिया था, दो का स्क्वायर किया चार, तो इसको यहाँ पे लिखा दो दूनी चार, तो अपना बना। अब घटाने पर चार बचा और दो जीरो के दो जीरो उतार लिए। इधर क्या करना है, दो का वापस दो दो जोड़ देना है, इसी में जो लिखा उसी में उतना ही जोड़ना है, तो दो में दो जोड़ेंगे कितना हो जाएगा चार, कितना हो जाएगा चार, ठीक है। अब हमको ऐसी जो संख्या यहाँ पे रखेंगे हम, इसका ध्यान रखिएगा बच्चों, जो संख्या अगर हम यहाँ पे रखने वाले इस जगह पे उसी का उसमें गुणा करना, मतलब चार के पास में अगर मैं एक रख दूंगा तो मैं किसका गुणा करूंगा, एक का ही करूंगा। अगर मैं चार के पास में अगर सात रख दूं तो मैं किसका गुणा करूंगा, सात का ही करूंगा। इस प्रकार से यहाँ पे जो भी संख्या रखेंगे, बस चार सौ से हमको आगे नहीं जाना है ना, चार सौ से कम ही रखना है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, लगभग सात का ट्राई कर लेते हैं पहले, सात सात उनपचास का नौ हासिल आया चार, सात सात उनपचास का नौ हासिल आया चार, सात चौक अट्ठाईस, उनतीस तीस इकतीस बत्तीस हो रहा है यहाँ पे, दो सौ उनतीस हो रहा है, है ना। अब हम क्या करते हैं, आठ का ट्राई कर लेते हैं। अगर मैं आठ रखूँगा तो क्या आएगा, अगर मैं आठ रखूँगा तो क्या रखूँगा, मैं आठ का ही गुणा करूँगा। अगर मैं चार के पास में किसको रखूँगा, आठ को रखूँगा तो आठ का ही मैं क्या करूँगा, गुणा करूँगा। तो आठ उनतीस चौंसठ का चार हासिल आया छः, आठ चौक बत्तीस और छः कितना हो जाएगा अड़तीस, आठ सौ चौरासी बच्चों कितना हो गया तीन सौ चौरासी, तीन सौ चौरासी पास में आ गया, बिल्कुल पास में, क्योंकि अब मैं अगर यहाँ पे नौ रखूँगा तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, घटाएंगे इसको तो यहाँ पे सोलह बच रहे, कितना बच रहे सोलह बच रहे बच्चों। तो अपना आंसर क्या हो जाएगा, सोलह संख्या को अगर मैं घटा दूंगा तो किसका वर्ग बनेगा, मैंने यहाँ पे आठ रखा था तो यहाँ पे आठ मतलब अट्ठाईस का वर्ग बन जाएगा, ठीक है। अट्ठाईस का वर्ग क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ। देखिए अट्ठाईस का जो वर्ग होता है वो होता है बच्चों सात सौ चौरासी, कितना होता है अट्ठाईस का जो वर्ग होता है वो सात सौ चौरासी होता है, और हमको संख्या आठ सौ दी थी, तो आठ सौ में से अगर मैं इसको घटा दूंगा तो सोलह ही बचेगा, यानी सात सौ चौरासी वो संख्या है जो कि एक पूर्ण वर्ग है, जो कि हमको सोलह घटाने पर मिल जाएगी आठ सौ में से। इस प्रकार से सवाल को करना है और ये पाड़ा हमको याद होना चाहिए, इसको आपको माइंड में डाल लेना है, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन है बच्चों दसवां, इसको समझेंगे, ठीक है। अगर आप इसको ट्राई करना चाहो तो बहुत अच्छी बात है। अगर मैं आपको एक काम करता हूँ, मैं इसको होमवर्क में देता हूँ, थोड़ा सा समझा देता हूँ, ठीक है, थोड़ा सा क्या करता हूँ समझा देता हूँ। वो तो यहाँ पे क्या दिया है 1.69 है ना, 1.69, 0.25, इन सबका स्क्वायर आपको निकालना है। इन सबका क्या करना है, पहले स्क्वायर निकाल लेना है। सिंपल तरीके से आपको स्क्वायर इनके पता होना चाहिए, ठीक है। इनके स्क्वायर आपको आना ही चाहिए, कैसे भी करके आपको करना है, इनका स्क्वायर आपको आना चाहिए, ठीक है। तब स्क्वायर किस प्रकार करोगे, आपको मैंने बता दिया कि वन सिक्स नाइन किसका स्क्वायर होता है, जीरो पॉइंट टू फाइव किसका स्क्वायर होता है। अब इसको ट्राई कीजिए, और आपको ये सवाल नहीं बनता है अब, क्योंकि होमवर्क में कम हमने सवाल दिए नहीं है कुछ भी, आप इसको ट्राई कर सकते हो, बहुत ही आसान है बच्चों। बस आपको पॉइंट का ध्यान रखना है बच्चों, पॉइंट कहाँ पर है। बाकी तो वही है, अंडर रूट से बाहर करना है, इसको भी अंडर रूट से बाहर करना है, सबको अंडर रूट से बाहर करेंगे और सोल्यूशन करेंगे, आपको आ जाएगा अगर आप इसको सही तरीके से करते हो तो बच्चों।
और जो आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा, सब्सक्राइब करके रखिएगा चैनल को, क्योंकि ऐसी वीडियो आपको रेगुलर मिलती रहेगी। ये हम आशा करते हैं जो बच्चे अभी तक देख रहे होंगे उन्होंने हमसे कमेंट भी किया होगा, सब्सक्राइब भी करके रखा होगा, और लाइक तो आपको रेगुलर करना ही करना है। आप सारे जो भी वीडियो सारे देखा करें और लाइक भी किया करें बच्चों, ठीक है। धन्यवाद।